अच्छा डॉक्टर साहब थोड़ा सा बताइएगा, जो आप शो करते रही हैं पाकिस्तान और इंडिया के लोग बिठा के, उसमें कोई अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, कैसा एक्सपीरियंस है उन लोगों के साथ?
हाँ हाँ जी जी
और कई ऐसे शोज भी हैं जिन्होंने आपको बुलाया और फिर आपने रिफ्यूज़ कर दिया उसमें जाने से, कुछ शोज में आप गई भी लेकिन कुछ को आपने रिफ्यूज़ भी किया इंडियंस को, उसकी क्या वजह है?
एग्जैक्टली। हम्म पाक भारत टाकरा के नाम से ही प्रोग्राम आमिर भाई के ज़माने से ही चलता था।
जी बिल्कुल,
और ये इस तरह था कि मेरा प्रोग्राम मंडे टू फ्राइडे पाँच दिन, और मंडे टू थर्सडे हम अपना रूटीन प्रोग्राम करते थे, और जो फ्राइडे का प्रोग्राम था जुमे का, वो हम पाक भारत टाकरा के नाम से करते थे। उसमें वहाँ से एक पैनल बैठता था, पाकिस्तान से एक पैनल बैठता था, और ज़्यादातर जिस तरह आपने आगाज़ में कहा कि रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर्स, वहाँ के रिटायर्ड जनरल्स, ब्रिगेडियर्स, और यहाँ से भी हमारा एक पैनल होता था।
ठीक है जी बिल्कुल, ठीक है,
और उसमें हम कुछ सहाफ़ियों को भी बिठाते थे वहाँ से भी और अपनी साइड से भी, तो उसमें हम डिबेट करते थे। अच्छा, मेरे उस प्रोग्राम का उसूल ये था, मैंने तकरीबन उस प्रोग्राम को साढ़े तीन चार साल किया। आ, मुझे ये याद है कि मैंने कभी भी किसी की आवाज़ को बंद नहीं किया, ना हमारे चैनल ने। एज इट इज़ जो कमेंट वो देते थे एज इट इज़ वो जाता था। लेकिन उनके एक दो चैनल्स पे जब मुझे जाने का एक्सपीरियंस हुआ तो वो इतनी बदतमीज़ी शुरू कर देते हैं। एक तो वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं और वो आपको बोलने नहीं देते, वो आपकी आवाज़ को दबा देते हैं, तो फिर आपको बुला क्यों रहे हैं? तो जब आपकी आवाज़ वो सुनना ही नहीं चाह रहे, या तो अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें। और फिर वो अर्नाब गोस्वामी साहब हैं, तो वो तो फिर मेरे ख्याल वो तो वैसे सोलो शो किया करें, वो बुलाते हैं मेहमानों को, वो आठ नौ विंडोज़ बनी होती हैं और वो इतने मेहमान होते हैं और वो बंदा खुद ही बोले चला जा रहा होता है, तो फिर आप वो अकेले बोले, ये मेहमान की भी बेइज्जती होती है कि आप मेहमान को मौका नहीं दे रहे। तो वो यहाँ से लोगों को जब लेते हैं तो अपनी वो एक राय मुसल्लत करने के लिए, चीटिंग है मेरे ख्याल से, दो नंबरी है ये, कि आप अपनी राय मुसल्लत करने के लिए उस बंदे का मौक़िफ़ ही नहीं सुन रहे, उसको मौका ही नहीं दे रहे।
हाँ बिल्कुल,
तो मैं तो आराम से मना कर देती हूँ, क्योंकि या तो बोलने दें,
ये रीजन है।
बर्दाश्त पैदा करें, बोलने दें, आप आवाज़ बंद कर देते हैं, आप आप अच्छा अक्सर कॉल ड्रॉप कर देते हैं, बड़ी दो नंबरी करते हैं।
नहीं बात तो बिल्कुल ठीक है, आपको मौक़िफ़ लेना चाहिए। अच्छा
एग्जैक्टली कॉल ड्रॉप करते हैं, दो नंबरी करते हैं, शो करते हैं कि शायद हम बात नहीं कर रहे। भैया आप हमारी आवाज़ ही नहीं सुन रहे, आप बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं, तो आप मुझे बोलने देना, फिर सुने ना, बर्दाश्त पैदा करें। सवाल पूछे, बर्दाश्त पैदा करें, जवाब ले लें।
चलें, उम्मीद है इसके बाद शायद कुछ पैदा हो जाए।
<laughs> मेरा नहीं ख्याल।
<laughs> यानी आपका पैगाम तो उन तक पहुंचेगा।
<laughs>
चलें अब थोड़ा सा आते हैं यंग जनरेशन की तरफ। हमारी जनरेशन क्योंकि सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा है, किताबों से हम लोग दूर हो गए हैं।
हम्म हम्म बहुत ज़्यादा।
मोबाइल आ गया, बस इंस्टा है, फेसबुक है, यूट्यूब है, सारा दिन स्क्रॉल कर रहे हैं।
हम्म हम्म
कौन सी ऐसी किताबें हैं, क्योंकि आपको खुद पढ़ती हैं बुक्स वगैरह, रिसर्च करती हैं प्रॉपर, कुछ ऐसी किताबें, कोई ऐसा तरीका बता दें किस तरीके से किताबों पे लगे या कौन सी किताब पढ़े?
जी, ये आपने मेरा फेवरेट क्वेश्चन पूछा है, बिल्कुल, कितना प्यारा सवाल है ये। जितने भी यंगस्टर्स मुझे सुन रहे हैं उनके लिए ये आप, आपका बेहतरीन सवाल है मुझे लगता है।
Thank you.
आप ये मैंने जब अपनी रूटीन बनाई थी बुक रीडिंग की, मुझे बचपन से शौक था, ज़ाहिर बात है पढ़ाई में भी अच्छी थी, साइंस सब्जेक्ट्स थे, तो साइंस स्टूडेंट्स ज़रा ज़्यादा मेरे ख्याल से पढ़ाई का शौक खैर आर्ट्स वालों को भी होता है, आर्ट्स वाले नाराज़ ना हो जाएं, लेकिन चूंकि आप बायोलॉजी केमिस्ट्री ज़रा वो मुश्किल ड्राई सब्जेक्ट्स होते हैं तो फिर आपको पढ़ना पड़ता है।
हाँ बिल्कुल, नहीं लेकिन साइंस वालों को निस्बतन ज़्यादा, क्योंकि वो मेहनत वाला काम होता है। बिल्कुल
बुक रीडिंग एक बहुत ही प्यारी एक्टिविटी है। तमाम पेरेंट्स को भी चाहिए कि वो बच्चों को मोटिवेट करें, उनको कहें कि आप बुक पढ़ें। उसका एक सिंपल सा आप अपना एक उसूल बना लें कि क्योंकि पढ़ाई का बर्डन भी होता है, आप मास्टर्स लेवल तक या अगर एम फिल भी करें तो आपकी अपनी एक एजुकेशन, आपका अपना पढ़ाई का एक सिलेबस होता है जो कि एक बर्डन होता है। तो आप अपना एक ये रूल बना लें कि आपने साल की बारह किताबें पढ़नी है और आपने एक महीने में थर्टी डेज़ में एक बुक ख़त्म करनी है। अब जैसे अगर मेरी स्पीड ज़्यादा है, आपकी ज़्यादा है, तो हो सकता है मैं दस दिन में ख़त्म कर लेती हूँ, आप एक हफ्ते में ख़त्म कर लेते हो। आप एक बुक लें, उसके थोड़े थोड़े पेजेस पढ़ते रहें और रात को सोने से पहले पढ़ लें।
हम्म।
आपको नींद बहुत अच्छी आएगी, आपकी एंजाइटी ख़त्म होगी, आपका डिप्रेशन ख़त्म होगा और वक्त के साथ साथ आप ग्रो करेंगे। आपको खुद नहीं पता होगा, आपके दोस्त अहबाब बताएंगे कि आपने ग्रो किया, आपके अंदर ये आपकी तबीयत में एक, एक तब्दीली आई, ये चेंज आया, आप, आपका नॉलेज बढ़ेगा। आप जब एक महफिल में बैठे होंगे तो आप अच्छी गुफ्तगू करेंगे और वो जो आपके अंदर होगा वो ही निकलेगा। अगर अंदर से आप खोखले तो आप बाहर से कुछ निकाल नहीं सकते। तो मैं कुछ बुक्स सजेस्ट करना चाहती हूँ कि ये बुक्स आप ज़रूर पढ़ें। अगर ज़िंदगी में आपने सोचा कि हमने बस ये पाँच छः किताबें पढ़ी तो प्लीज़ ये पाँच छः किताबें पढ़ लें। एक जेम्स क्लियर की किताब है एटॉमिक हैबिट्स, वो आप ज़रूर पढ़ें। उसमें आपको ये पता चलेगा कि आपने अपनी हैबिट्स, जो बैड हैबिट्स हैं, उनसे कैसे छुटकारा हासिल करना है, अच्छी हैबिट्स को अपने अंदर पैदा कैसे करना है। और अच्छी आदत, मैं ये ज़रा मज़े की बात करूँ, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, आपकी अच्छी जो आदत है वो पैदा होने में आपके इक्कीस दिन लगते हैं।
अच्छा,
ये साइक आप समझ लें कि हमारी नफ्सियात है ये, जितने भी साइकोलॉजिस्ट सुन रहे हैं।
ठीक है,
अच्छा, इस पे एक एक राय ये भी है कि शायद ये इक्कीस दिन नहीं लगते, इससे थोड़े ज़्यादा दिन लगते हैं।
ठीक है।
कुछ लोग कहते हैं कि शायद ये छः हफ्ते लगते हैं, कुछ लोग कहते हैं शायद ये आठ, लेकिन ज़्यादातर स्टडीज़ ये बताती हैं कि थ्री वीक्स में आप एक काम अगर कंसिस्टेंसी के साथ करते चले जाएं, तसलसल के साथ करते चले जाएं, तो बाईसवें दिन, तेईसवें दिन वो आपकी आदत बन जाता है।
हम्म।
अब मैंने ये रमज़ान शो में, रमज़ान के दिनों में एक प्रोग्राम किया था, उसमें मैंने सवाल उठाया था कि जब हम रमज़ान के रोज़े रखते हैं तीस दिन लगातार या उनतीस दिन, तो वो इक्कीस दिन से ज़्यादा हो गया।
जी बिल्कुल।
अगर हम वो चीज़ें जो सारी प्रैक्टिस कर रहे हैं कि हम बहुत अच्छे मुसलमान बन जाते हैं, अच्छे इंसान बन जाते हैं और कोशिश करते हैं कि रमज़ान में नहीं ये बात करनी, अगर हम उसको वाकई बड़ी नीयत के साथ, तसलसल के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ करते रहें, तो हमारी हैबिट क्यों नहीं बनती?
हम्म।
वो इट मीन्स कि कहीं ना कहीं हमारी नीयत में खोट रह जाता है,
हम्म। वरना वाकई अगर 29 30 डेज आपने काम किया है, बिल्कुल।
कहीं ना कहीं हमारी नीयत में खोट रह जाता है। तो अगर हम नीयत के साथ वो जो तीस दिन प्रैक्टिस करते हैं तो हम पूरा साल भी उस प्रैक्टिस पे अमल कर सकते हैं। तो एक किताब है एटॉमिक हैबिट्स, वो ज़रूर आप पढ़ें। आप अपने अंदर अगर डेली वन परसेंट चेंज लेकर आते हैं तो आप एक साल के बाद अपने आप को जब पीछे मुड़ के देखेंगे और आप देखेंगे आपने कितने कदम चल लिए, तो तकरीबन थर्टी सेवन परसेंट आप ग्रो कर चुके होंगे।
ज़बरदस्त।
और इसके बरक्स ऑपोजिट, जब आप नहीं करते, आप रुके रहते हैं, आपने कहा नहीं मैं आज का दिन भी गुजार दिया, एक हमारे यहाँ ही बड़ा होता है कि कल से करेंगे, कल करते हैं। आपने कुछ करना है, आपने वॉक करनी है, आपने जॉगिंग करनी है, आपने जिम ज्वाइन करनी है, तो अभी उठें और जॉगर्स पहने और चले जाएं।
ये कल कभी नहीं आता, ये आज ही है, तो कल पे ना रहें। तो आप एटॉमिक हैबिट्स पढ़ें, उसमें अगर अगर आप नहीं करते, मैं ये बताना चाह रही थी, तो आप जिस तरह थर्टी सेवन परसेंट आपने ग्रो किया तो आपका जो डिक्लाइन होगा अगर आप नहीं करें, एक साल के बाद आप इतना नीचे गिर जाएंगे कि आप वन परसेंट से भी नीचे होंगे।
इससे बेहतर है पढ़ लेनी चाहिए ताकि बेहतरी हो जाए कोई ना कोई।
पढ़ लेनी चाहिए। इसके अलावा एक बुक बहुत अच्छी है, रॉबिन शर्मा एक राइटर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, मैं बहुत से लोगों को जानते होंगे, उनकी किताब बेहतरीन किताब है फाइव ए एम क्लब, ये आप पढ़ें, आपको नाम से समझ आ रही होगी जी।
फाइव ए एम क्लब, ठीक है।
और उसके अलावा मुझे ये लगता है कि वो जो तहज्जुद से लेकर फजर तक का टाइम जो होता है, बल्कि फजर की जब अजान होती है उसके बाद जब तक सूरज नहीं निकलता, सनराइज़ तक,
जी जी। सनराइज तक,
मुझे नहीं पता आपने एक्सपीरियंस कभी किया हो, सब ने किया होगा शायद, बहुत ही प्यारा टाइम होता है।
बिल्कुल।
शायद मैं एक्सप्लेन भी ना कर सकूं कि उस टाइम पे आपकी फीलिंग क्या होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
उस वक्त मुझे लगता है चरिंद परिंद, आसमान, हवा, फ़ज़ा, आपके जो कुछ है वो बहुत अपनी प्योरेस्ट फॉर्म में होता है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
इवन आप खुद भी अपने आप को नहीं पहचान पा रहे होते कि ये आप ही हैं। आप अपनी इंतहाई खालिस तरीन कैफियत में होते हैं और आप इंतहाई प्योरेस्ट फॉर्म में होते हैं। और बहुत से लोग ये बात आम अल्फाज में इस तरह कहते हैं कि उस टाइम पर अल्लाह ताला पहले आसमान पर होते हैं।
नो डाउट वो टाइम तो बहुत खूबसूरत होता है।
तो अगर आप जल्दी उठने की आदत डालें तो ये आपके लिए, आप उस किताब को पढ़ें, उस किताब से भी आपको बड़ा ये फाइव ए एम क्लब, आपने सुबह उठना है और अपनी आदत कैसे, हैबिट कैसे, जो जो सुबह उठते हैं तो उनका आप देखें ना वक्त वक्त भी, अगर आप पाँच बजे उठते हैं या आप चार बजे उठते हैं तो आपका दिन पहले स्टार्ट हो गया, तो आप सुबह दस बजे तक अगर सोए रहेंगे तो वो जो छः घंटे, उन छः घंटों में बहुत कुछ कर लेंगे और फिर आप सो भी जल्दी जाएंगे, वो भी अच्छी बात है।
देखिए अल्लाह से मांगने का भी, बिल्कुल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म और ज़ाहिर है जब सुबह जल्दी उठेंगे तो रात को जल्दी सोएंगे।
हाँ हाँ। और इन्हीं की किताब है the monk who sold his Ferrari, बहुत ही खूबसूरत किताब, आप ज़रूर पढ़ें।
हम्म ज़बरदस्त इसमें
इकिगाई एक किताब मेरे जहन में बारी, इकिगाई किताब है वो ओकिनावा, एग्जैक्टली हाँ, ओकिनावा का आपने आपने अगर पढ़ी हुई है कि आप ये पढ़ लें, बहुत छोटी सी किताब है।
ये जापानीज आइडियोलॉजी है। जी बिल्कुल। जी जी मैंने पढ़ी नहीं लेकिन उसके बारे में सुना है मैंने, एक एक ही का जो कॉन्सेप्ट है ना।
हाँ, उसमें ये कि आप आप बहुत से लोग, ओकिनावा का आपने नाम सुना होगा, वहाँ पे बहुत से लोग हैं जिनकी उम्र एक सौ साल से ज़्यादा है।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो जो लोग एक सौ साल से ज़्यादा ज़िंदा हैं, कोई एक सौ बाईस साल का, कोई एक सौ उनतीस साल का, कोई एक सौ पंद्रह साल का, तो उनकी लाइफ स्टाइल पर एक रिसर्च है कि वो ऐसा क्या खाते हैं, वो ऐसा क्या करते हैं कि उनकी इतनी लंबी उम्र है और वो हेल्दी हैं, वो फिट हैं। इसके अलावा एक बड़ी छोटी सी किताब है हु मूव्ड माई चीज़, उसमें दो चूहे हैं और दो इंसान हैं।
हम्म ठीक है।
उनकी साइकी के बारे में वो किताब है कि एक चीज़ स्टेशन होता है, वो वहाँ से गायब हो जाता है जहाँ से वो मुस्तफ़ीद हो रहे होते हैं, तो जो चूहे हैं वो जाके नया चीज़ स्टेशन ढूंढ भी लेते हैं, और जो दो बंदे होते हैं वो रोते ही रहते हैं कि हमारा चीज़ स्टेशन कहाँ चला गया, वो आगे नहीं बढ़ रहे होते, वो वक्त ज़ाया करते हैं।
ओके, इसके अंदर बहुत बड़ा मैसेज है।
ये आप पढ़ें, ये ये जितने भी यंगस्टर्स मुझे सुन रहे हैं। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा कुछ इससे हट के कुछ पढ़ना चाहते हो तो सेपियंस एक किताब है, प्लीज़ ज़रूर पढ़ लें।